मेरी मा आज भी अनपड़ ही है, रोटी एक मांगता हूँ और वो दो ला कर देती है जी हाँ दोस्तो, कुछ ऐसी ही होती है हमारी मा, एक मा सब की जगह ले सकती है मगर इस दुनिया में कोई भी मा की जगह नहीं ले सकता शायद इसलिए कहते हैं दोस्तो, कभी अपनी मा का दिल नहीं दुखाना चाहिए क्योंकि वो आपकी खुशी के लिए कुछ भी कर सकती है हर रिष्टे में मिलावट देखी, कच्चे, रंगों की सजावट देखी लेकिन सालों साल देखा है उस मा को उनके चहरे पर ना थकावट देखी, ना ममता में मिलावट देखी आज फिर गुजरा जमाना याद आता है, मुझे घर का खाना याद आता है दिन भर की थकावट जब भूख में बदलती है वो प्यार से मा का खिलाना याद आता है मेरी खातिर तेरा रोटी पकाना याद आता है अपने हाथों को चूले में जलाना याद आता है वो डांट डांट कर खाना खिलाना याद आता है मेरे वास्ते तेरा पैसे बचाना याद आता है कहीं हो ना जाए घर की मुसीबत मुझको मालूम छुपा कर तकलीफ हैं तेरा मुस्कुराना याद आता है जब आये थे तुझे हम छोड़कर परदेश मेरी मा मुझे वो तेरा आंसू बहाना बहुत याद आता है जिन्दगी के सफर में हम बहुत आगे निकल जाते हैं नए रिष्टे बनाते हैं नए दोस्त बनाते हैं और अपनी जिन्दगी में इतने मसरूफ हो जाते हैं कि उस मा का हाल पूछने के लिए एक फोन करने का समय भी हमारे पास नहीं रहता हम उस मा को भूल जाते हैं जिसने हमें नौ महीने पेट में रखकर पाला था दोस्तों हमेशा ये याद रखना पुरी दुनिया आपका साथ छोड़ देगी पर आपकी मा कभी आपका साथ नहीं छोड़ेगी वो हमेशा केवल आपका भला चाहती है तब ही तो किसी ने क्या खोब लिखा है मेरी तकदीर में एक भी गम ना होता अगर तकदीर लिखने का हक मेरी मा को दिया होता शायद यही वज़े है कि उम्र कोई भी हो लेकिन जब चोट लगती है तो मुझे सबसे पहला लवस मा ही निकलता है जब हम बोलना नहीं जानते थे तो हमारे बोले बिना मा हमारी बातों को समझ जाती थी और आज हम हर बात पर कहते थे हैं कि छोड़ो मा, तुम कैं समझोगी तेरे डिब्बे की वो दो रोटिया कहीं विक्ती नहीं मा महंगे होटलों में आज भी भूख मिटती नहीं मा भरे हुए घर में तेरी आहट मिलती नहीं मा तेरी बाहों की नर्माहट कहीं मिलती नहीं मा मैं तन पर लादे फिरता हूँ दुशाला रेश मी लेकिन तेरी गोधी की गर्माहट कहीं मिलती नहीं मा दोस्तो कुछ ऐसी ही होती है मा, अपने बच्चों के सपनों के लिए अपनी बहुत सी ख्वाहिशों का त्याग सिर्फ मा ही कर सकती है। दुनिया में केवल मा एक ऐसी है जो साल के 365 दिन बिना छुटी और बिना पगार के काम करती है। फिर फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया क्या कहती है। मैं खुबसूरत हूँ बहुत ये मेरी मा कहती है। दोस्तो बच्पन में मा का चोट पर हलके से फूक मारना और कहना बस अभी ठीक हो जाएगा। वैसा मलहम आज तक नहीं बना। बहुत बुरा हो फिर भी उसको बहुत भला कहती है। अपना गंदा बच्चा भी मा दूत का धुला कहती है। सीधा साधा भुला भाला मैं ही सबसे सच्चा हूँ। कितना भी हो जाओं बड़ा मैं आज भी तेरा बच्चा हूँ। दोस्तो वीडियो के अंत में सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि जिसने तुम्हें नौ महीने पेट में, तीन साल हाथों में और जिंदिगी भर अपने दिल में चगे दी, उस मा की हमेशा कदर कीजिए। क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि किसी इनसान की कदर हमें तब पता चलती है, जब वो हमारे पास इस दुनिया में नहीं होता। मा की दुवा कभी टाली नहीं जाती, बरतन माज कर भी 3-4 बच्चे पाल लेती है मा, मगर दुनिया की कड़वी सचाई ये है के 3-4 बच्चों से एक मा पाली नहीं जाती, मा के कंधे पर जब सर रखा मैंने और पूछा मा से कब तक यूही अपने कंधे पर सोने दोगी तो मा ने कहा बेटा तब तक जब तक लोग मुझे अपने कंधे पर नहीं उठा लेंगे मा जो भी बनाए उसे बिना नखरे की ये खालिया करो क्योंकि दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनके पास या तो खाना नहीं होता या मा नहीं होती है दोस्तो अगर आप मेरी बातों से सहमत हैं तो इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि ये हर बेटे तक पहुँच जाए और अगर आपकी अपनी मा से बहुत दिनों से बात ना हुई हो तो आज ही अपनी मा को फोन कीजिए और कह दीजिए उन्हें मा आई लव यू मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्म कूर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक नई दिशा सुनते रहिए मन की आवाज